दोस्तों अगर किसी तर आपको पता चल जाए कि नकली नोट कैसे छापते हैं तो फिर आप क्या करेंगे आप में से कई लोग सोच रहे होंगे अगर ऐसा हो गया तो हमारी बल्ले-बल्ले हो जाएगी लेकिन असल में ये तना असान भी नहीं है नकली नोट छापना अपने आ को मात देने जैसा है दोस्तों आपके मन में ये सवाल कभी न कभी तो जरूर आया होगा कि आखिर नकली नोट छापते कैसे हैं और इन्हें कौन बनाता है और इंडिया में ऐसे कौन से लोग हैं जो सरकार की नजरों से बचकर नकली नोट छापते हैं तो दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको वो सारी जानकारी देंगे जो इससे पहले शायद ही आपको पता हो इसलिए हमारे साथ अंत तक जरूर बने रही है लेकिन इससे पहले हम आपको बता दें FATF Financial Action Task Force ने 2013 में एक रिपोर्ट जारी की थी जिसके मताबिक नकली नोट छापने के मामले में धारत दुनिया में नौए नंबर पराता है और तो और एक रिपोर्ट के मताबिक इंडिया में चल रहे 2000 के नोट में 56 प्रतेशत नोट नकली है इसका मतलब अगर आपकी जेब में 2000 के चार नोट मौजूद है तो हो सकता है उसमें से दो नोट नकली हो लेकिन आप बिलकु भी आम इंसान नकली नोट चाप सकता है लेकिन क्या ये मुम्किन है खैर इसके बारे में हम आगे बात करेंगे इससे पहले जान लेते हैं आखिर हमारे देश में नोट चापने का इतिहास कितना पुराना है दरसल हुआ यूँ कि 1938 में पहली बार RBI को महसूस हुआ कि उन्ह इंडिया के लिए नोट चापने चाहिए और फिर इंडिया में पहली बार 1938 में नोट चापने का सिलसला लगातार चलता रहा और देश की आजादी के बाद इसमें समय समय पर कई तरह के बदलाव हुए लेकिन धिरे धिरे देश में टेक्नॉलोजी का विकास होने लगा और और कुछ लोगों ने जाली नोट चापने का धंदा शुरू कर दिया और 1996 में पहली बार RBI को महसूस हुआ कि उन्हें अपने नोटों की सिक्योरिटी बढ़ा देनी चाहिए मतलब अधिक सिक्योर नोट चापने चाहिए और इसके बाद नए नोटों की छपाई शुरू कर ने लगी इसी चीज़ को ध्यान में रखकर 2016 में पहली बार हमारे प्रधान मंतरी नरेंद्र मूदी जी ने 500 और 1000 रुपे के नोट ही बंद गर दिये इस तरह मार्केट में घूम रहे 1000 और 500 के जाली नोट अपने आपी खत्म हो गए और इस तरह मार्केट में नए 500 और 2000 के एंट्री हो गई इन नोट पर सिक्योरिटी के लिए कुछ एक्स्ट्रा फीचर बनाए गए थे जैसे कि नया 500 का नोट पुराने 500 के नोट के मुकाबले साइज में छूटा था और इस पर सी थूरू रिजिस्टर भी लगाया गया है इसका मतलब अगर इस नोट को लाइट क गुमा कर देखेगा तो वहां पर 500 लिखा हुआ दिखाई देगा इसके लावा पुराने नोट के तरह इसमें भी गांधी जी के वाटर मार्क को एड़ किया गया इसलिए दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा कि दुकानदार 500 का नोट लेते समय इसे उपर नीचे करके दे खाई दे और वो तसलिए करके उस नोट को ले ले दोस्तों आपको ये जानकर हैरानी होगी कि RBI ने इन नोटों को कुछ इस तरह से डिजाइन किया है कि बिना आखो वाला विक्ती बिना आसानी से पैचान सकता है देरसल 500 के नोट पर दोनों तरफ कुछ लाइन्स बनी होत इसमें लेफ्ट साइड में बिल्कुल छोटे-छोटे अक्षरों में 500 इंडिया लिखा होता है जिसे माइक्रो लेटर कहते हैं किसी भी नकली नोट में इस तरह के माइक्रो लेटर लिख पाना बहुती मुश्किल काम है लेकिन कुछ भाई लोग कहां मानने वाले हैं जैसे मार्केट में नए 500 और 2000 के नोट आना शुरू है इन भाई लोगों ने नकली नोट शापना शुरू कर दिया इसलिए NCRB की रिकोर्ट के मताबिक आज भी भारत में 2000 के कुल नोटों में 56 प्रतेशत नोट नकली है लेकिन अब बात यह आती है कि भला वो कौन से लोग हैं ज इने जेल की हवाई तो अच्छी लगती है ऐसे लोगों की वज़े से देश में वरिष्टा चार फैलता है और आपको यह जानकर हैरानी होगी कि देश के लगबग हर बड़े शहर में कोई ना कोई नकली नोट शापने वाला मिल ही जाएगा खैर इस बात से याद आया कि हम भी नोटों की छपाई की जाती है तो उन्हें जाली नोट माना जाएगा वले ही वो नोट असली क्यों ना हो मतलब इन चारों प्रिंटिंग प्रेस से छपने वाले नोट ही असली माने जाते हैं और इसके लावा हैदरबाद, नोईडा, मुंबाई, कुलकाता में भी चार जहां पर हमारे चिलर बनाया जाते हैं चिलर मतलब सिके, खैर इदर उदर की काफी बाते हो गई अब आपस मुद्धे पर लोटते हैं आखिर जाली नोटों की छपाई कैसे की जाती है और अगर भारस सरकार की माने तो पांच ऐसे तरीके हैं जिनसे जाली नोट छापे जा कितने भी कोशिश कर लो लेकिन इस जिरोक्स कॉपी असली नोट से बिलकुल अलग दिखती है और इसका कलर भी असली जैसा नहीं होता इसलिए कोई बच्चा भी देखकर इसे असानी से बता देगा कि ये नोट नकली है लेकिन कोशिश करने वाले फिर भी कोशिश करते हैं खैर उन्हें छोड़े और अब हम नकली नोट बनाने के दूसरे तरीके पर आते हैं दोस्तों अक्सर आपने शादी विवा के कार्ड बनते समय इस टेक्निक को देखा होगा जिस तरह हम बच्छपन में पैंसिल से स्क्रैच करके पेंटिंग बना देते थे और कभी-कभी सिक्के को पेपर में दबा कर हूब हूँ उसकी फोटो बना देते थे ठीक उसी तरह इसमें भी नोटों की चपाई की जाती है लेकिन पहले वाले तरीके की तरह इसमें भी कलर और पेपर देखकर कोई भी बता देगा कि यह जाली नोट है दोस्तों आपने किसी फोटोग्राफर को तो जरूर देखा होगा जिस तरह एक फोटोग्राफर फोटो लिने के बाद अंधेरे कमरे में जाकर उस फोटो को सेंसिटिव पेपर पर उतारता है उसी तरह कुछ लोग हंधेरे कमरे में जाकर असली नोट की फोटो को sensitive paper में उतार देते हैं और फिर इन नोटों को असली जैसा दिखाने के लिए इन पर coloring और toning की जाती है सारी प्रक्रिया से गुजरने के बाद ये जाली नोट बिलकुल original नोटों की तरह दिखने लगते हैं और किसी आम इंसान के लिए इने पहचानना मुश्किल हो जाता है और इसलिए नोट बनाने के सारे तरीकों में फोटोग्राफिक्स प्रोसेस सबसे टिकाओ तरीका है लेकिन सबी फोटोग्राफर भाई लोगों से हाथ जोड़कर निव्यदन है आप लोग अपना काम छोड़कर यार ये सम मत करो लेकिन आखर कलाकार तो कलाकार होता है इसलिए भाई लोग कई तरह के ओईल और वाटर कलर की मदद से ये सिक्योरिटी लाइन भी छाप लेते हैं इस तरीके से छापे गए जाली नोटों को पैचानना बड़ा मुश्किल हो जाता है लेकिन वो कहता है जोहरी को अच्छी तरह से पता है कौन सा हीरा असली है कौन सा नकली ये तरीका तो बिल्कुल सीधा और हाथ की सफाई वाला है जहां कोई इंसान अपनी कलाकार दिखाते हुए असली नोट की नकल करके कागज पर ड्रॉइंग बनाता है लेकिन अब भला कोई इंसान इतनी complicated ड्रॉइंग कैसे बना सकता है और इसे बनाने में काफी समय भी लगता है लेकिन कुशिश करने वाले फिर भी करते हैं और अपना लक आजमाने के चक्कर में कई बार पुलिस के हत्ते चड़ जाते हैं और फिर जब पुलिस के हाथ हैं उनकी पिटाई होती है न तब इन्हें असली नोट की पहचान हो जाती है दोस्तों आए दिन हमारे देश में नकली नोट चापने वाले कई racket पकड़ जाते हैं लेकिन सवाल ही आता है क्या ये लोग इतने सारे नकली नोट चाप सकते हैं जितने नकली नोट आए दिन पकड़े जाते हैं दोस्तों हम आपको बता दे 2020 में मुंबई एरपोर्ट पर बहुत सारे नकली नोट पकड़े गए जो पाकिस्तान में चापे गए और गहराई से चानबीन करने पर ये सामने आया कि नोटों पर मिलने वाले वैक्स पिक क्योटेंट, पॉलिविनाइल अलकोहल और पीच वैल्यू और तो और पीपर की मुटाई तक पाकिस्तान की लीगल डेटा से मैच कर रही थी तो इसका ये मतलब निकलता है क्या पाकिस्तान चोरी छिपे इंडियन करन्सी को चहाप रहा है आपको क्या लगता है अपनी राय कॉमेंट में देना तो दोस्तों अब चलते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे वीडियो नो